Hi everyone, my name is Shivansh Bhasin, welcome back to this channel. And I know बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि मैं कहाँ था इतने टाइम से, ऑलमोस्ट छः महीने से मैंने यूट्यूब के अंदर वीडियो नहीं बनाई है। एंड बट don't worry, मैं अब दोबारा स्टार्ट कर रहा हूँ एंड uh, मैं ट्राई हंड्रेड परसेंट करूँगा कि मैं यहाँ पर एक्टिव रहूँ। सो मल्टीपल चीज़ें थी जो मैं ये छः महीने में करना चाह रहा था एंड uh, अलग चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाह रहा था, तो मैंने डेफिनेटली वही चीज़ करी एंड मुझे बहुत कुछ नए अपडेट्स और जो मुझे चाहिए था वो मुझे मिल चुका है। सो डेफिनेटली अब मेरा वर्क इन प्रोग्रेस पूरा उधर टाइम ही डिफाइंड है, बट मैंने बहुत नई चीज़ें सीखी हैं जो मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। मैंने फॉरेक्स के बारे में और उसकी स्ट्रैटेजीज़ के बारे में बहुत कुछ सीखा है, कैसे आप एक्चुअली में एक वॉलेटाइल ट्रेंड को पकड़ सकते हो, एक एक्चुअली में जो बड़ी मोमेंटम एक टाइम पीरियड पे स्टार्ट होती है उसे कैसे कैच कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें मैंने फॉरेक्स पे भी सीखी हैं जो मैं आपके साथ डेफिनेटली इस वीडियो इस चैनल के अंदर शेयर करने वाला हूँ। इसके अलावा स्टॉक मार्केट से भी रिलेटेड मैंने बहुत नई चीज़ें सीखी हैं जो मैं टाइम आने पे आप लोगों के साथ डेफिनेटली शेयर करूँ। बट अभी के लिए स्टार्ट करते हैं जो हम रेगुलर वीडियोस डालते थे कि हम कल कौन से स्टॉक्स को वॉच कर सकते हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी की क्या एनालिसिस रह सकती है कल की मार्केट के लिए, उस वीडियो से स्टार्ट करते हैं। आने वाले टाइम पे मैं ये सारी वीडियोस भी अपलोड करता हूँ। एक लास्ट चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि आ, मैं ये छः महीने में यूट्यूब तो डेफिनेटली देखता था, मार्केट कम देखता था, तो मुझे बहुत सारी चीज़ें पता चली कि जो हम ये वीडियोस डालते हैं थ्री स्टॉक्स की वो एक्चुअली में हमें नहीं डालनी चाहिए, because ये जो वीडियो जब हम बनाते हैं तो वो साउंड करती है एज अ रिकमेंडेशन जो हम आप लोगों को बाय और सेल के लिए बोलते हैं। तो ये चीज़ गलत है डेफिनेटली हमारे तरफ से, और हम लोगों ने डिस्क्लेमर डाल रखा है, बट उससे ये चीज़ सॉल्व नहीं हो जाती। तो मैं आप लोगों को ये चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर आप लोग ये वीडियोस देख रहे हैं तो जो भी हम इस यूट्यूब के वीडियो के अंदर हम आप लोगों को एक्सप्लेन करते हैं वो सिर्फ चार्ट्स का स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करते हैं कि वो हमें क्या लगता है कि यहाँ से मोमेंटम कहाँ दिख सकती है, कौन सा पैटर्न बना है, क्योंकि आप लोग वो चीज़ सीख पाओ, खुद अपने चार्ट्स पे जाके एनालिसिस कर पाओ एंड उसके बेसिस पे आप अपनी ट्रेड्स को ले पाओ। ये नहीं कि हम आपको सिंपल बोल रहे हैं बाय एंड सेल। बाय और सेल हम इसलिए बोलते हैं कि बाय का मतलब होता है कि हमें लगता है कि यहाँ से ऊपर जा सकती है, सेल का मतलब होता है कि नीचे जा सकती है। But I will try my best कि मैं ये दोनों टर्म्स का भी यूज़ ना करूँ इस वीडियो के अंदर, because अब जो डिस्क्लेमर हम लोगों ने दे रखा है उसे हमें फुलफिल भी करना होगा। तो इस वीडियोस के अंदर, कोई भी वीडियोस के अंदर जो भी मैं आज से पब्लिश करूँगा, कोई भी हम आप लोगों को रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं और आप उस रिकमेंडेशन को सीरियस मत लीजिएगा। आप अपनी खुद की एनालिसिस करिए, जो हम कंसेप्ट्स बता रहे हैं उसे समझिए, अप्लाई करिए और फिर अपना खुद का डिसीजन लीजिए। चलिए स्क्रीन पे चलते हैं एंड स्टार्ट करते हैं। ओके, सो हम लोग अपनी स्क्रीन पे आ चुके हैं। सबसे पहले निफ्टी को एक बार स्टडी कर लेते हैं। सो, मैंने अभी वीकली टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है एंड जैसे कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि ऑलमोस्ट हम लोगों को ना बहुत अच्छी मोमेंटम देखने को मिली है।
एंड uh, अब आप चेक कर सकते हैं कि after a very good gap up, मतलब एवरी मंडे हम लोग एक गैप अप देखते थे और एक बहुत अच्छी मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिली थी। एंड आफ्टर that ये जो लास्ट वीक था, उस लास्ट वीक पे हम लोगों को एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली। एंड आफ्टर that जो next to previous to previous weekly candle थी उसके फिफ्टी परसेंट पे जाके इसने क्लोजिंग भी दी है। uh, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने प्रीवियस हाई को तो डेफिनेटली ब्रेक करा है। uh, यहाँ पर एक हायर हाई और एक हायर लो का trend on a weekly time frame definitely चल रहा है। So we have to check on a daily time frame कि uh, क्या मोमेंटम आ सकती है, कहाँ पर पॉज ले सकता है एंड क्या सिनेरियो है। सो, और फर्दर डिटेल्स में जाने के लिए एक बार वीकली एनालिसिस के अलावा डेली एनालिसिस भी कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक ट्रेंड लाइन का यूज़ करते हैं from this bottom to this top, ठीक है। आप चलिए मैं ये सारी चीज़ें अभी के लिए रिमूव कर देता हूँ कि आप लोगों के लिए ईजी हो जाए समझना। हम लोगों ने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी from this bottom to this bottom. आप यहाँ चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर एक मल्टीपल सपोर्ट हम लोगों को देखने को मिल रहा था एंड डेफिनेटली ये लेवल बिल्कुल क्लोज है, तो इस लेवल के आसपास भी नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास हम लोगों को एक अपमूव या एक दोबारा ऊपर की तरफ मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अब देखिए जो जो मैं पॉइंट्स बताते रहूँगा उसको ज़रूर समझिएगा। पहले हम लोगों ने एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया एंड वहाँ पर देखा कि नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का आसपास का जो लेवल है वो उसके लिए एक सपोर्ट बन सकता है, ठीक है। नोट कर लीजिए nineteen thousand six hundred as a trend line support. ये अब हम लोग हटा देते हैं। आफ्टर that हम लोग यूज़ करते हैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट यूज़ करते हैं। This is the bottom, this is the top and यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं फिबोनाची ड्रॉ कर रहा हूँ। फिबोनाची पे जो इकसठ परसेंट का लेवल है जो कि हम लोग मेनली लेकर चलते हैं वो एग्जैक्टली आ रहा है nineteen thousand six hundred and eleven rupees पे। So almost close to nineteen thousand six hundred rupees का लेवल, ठीक है। सो हम लोगों ने जब ट्रेंड लाइन बनाई सपोर्ट्स को कनेक्ट करते हुए तो वो नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे आ रही थी। हम लोगों ने जब फिबोनाची बनाया तो जो गोल्डन रिट्रेसमेंट रेशियो था वो भी exactly nineteen thousand six hundred पे आया है। तो हम लोग ये चीज़ तो समझ गए कि दो जो की लेवल्स हैं, जो दो चीज़ें हमें बता रही है वो नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड बता रही है कि वहाँ पर ये सपोर्ट ले सकता है। चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा और कंफर्मेशन लेकर देखते हैं। Let's use volume profile indicator. तो जो वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर्स को हम लोगों ने यूज़ करा था फ्रॉम this to this, थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं इस लेवल तक। जब हम लोगों ने ये लेवल्स को यूज़ करा तो हमें पता चला कि यहाँ पर मल्टीपल इस लेवल्स पे हम लोगों को वॉल्यूम्स देखने को मिल रहे हैं, बायर सेलर्स इस लेवल्स पे मल्टीपल टाइप ऑफ एक्टिव है। ये इसने ब्रेक करा है तो हम एज्यूम करके चलते हैं कि ये हमारा पर्टिकुलर लेवल होगा, बट इतना फर्दर इतना दूर लेवल हम लोग डेफिनेटली ये लेकर नहीं चलेंगे। So let's ignore because it's very far right now. जब sixteen nineteen thousand six hundred break होगा तो हम मान के चल सकते हैं yes the next level should be this, but जब दो सपोर्ट बता रहे हैं we have to respect that as well. Let's use this analysis.
तो आप इस एनालिसिस को भी चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर मल्टीपल सपोर्ट्स थे। आफ्टर अ ब्रेकडाउन यहाँ पर हम लोगों को एक रेजिस्टेंस देखने को मिला। आफ्टर अ रेजिस्टेंस बड़े गैप अप्स के साथ ही हम लोगों को एक बड़ी मोमेंटम भी देखने को मिली। तो ये लेवल एज अ सपोर्ट काम कर सकता है। अब मैं दोबारा एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने वाला हूँ, चेक करिएगा, ठीक है, यस। तो आप देख सकते हैं कि अब इस लेवल को भी ब्रेक करता है और थोड़ा सा भी नीचे आता है फाइव एटी फाइव सेवेंटी के आसपास, but a very good closing हम लोगों को देखने को मिलती है अबव this level. तो हम लोगों को एक अच्छी मोमेंटम देखने को मिल सकती है। अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हो on a weekly time frame, daily time frame लोगों ने चेक कर लिया। Let's go to one hour time frame. On a one hour time frame अब यहाँ पर हम लोग थोड़ी ज़्यादा फर्दर स्टडी करते हैं। मैं आप लोगों को यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करके दिखाता हूँ जिसमें हम लोगों को एक पैटर्न का ब्रेकआउट देखने को मिला था। As you can see it, इस पैटर्न का हम लोगों को एक ब्रेकआउट देखने को मिला था। आप समझ सकते हैं it's a bullish pennant pattern. इस बुलिश पेनेंट पैटर्न का ये जब ब्रेकआउट आया तो डेफिनेटली ये मल्टीपल लेवल्स थे जिसके ऊपर हम लोग चाहते थे कि एक ब्रेकआउट हो। Let me use a volume profile indicator to confirm. I am not sure but let's confirm. यहाँ तक इसने ब्रेकआउट नहीं दिया था, ठीक है, सॉरी uh, इस लेवल तक इसने ब्रेकआउट नहीं दिया था। जब इस लेवल तक इसने ब्रेकआउट नहीं दिया था, let me remove every lines here, ठीक है, मैं सारी लाइन हटा रहा हूँ। आप यहाँ चेक कर सकते हो, यहाँ जित इस लाइन से लेके एग्जैक्टली ये जो लाइन है आपको बता रही है, यहाँ पर मल्टीपल वॉल्यूम्स थे, बायर सेलर्स बहुत ज़्यादा ही एक्टिव थे यहाँ पर, और वो यही लाइन है। तो जैसे इस लाइन का ब्रेकआउट दिया एक बड़ी मोमेंटम आना शुरू हो गई। So multiple confirmations are saying that कि nineteen thousand six hundred five seventy two लेके सिक्स थर्टी के बीच में एक हम लोगों को पॉज देखने को मिल सकता है और शायद वहाँ से एक रिकवरी भी आने को मिल सकती है। I am not saying कि वो रिकवरी दोबारा एक नया हाई क्रिएट कर देगी, बट I am saying कि वहाँ पर मार्केट पॉज ले सकता है एक हफ्ते के लिए। So we have to check that as well, ठीक है। अब आपको मैंने मल्टीपल सिनेरियोज तो बता दिए कि market nineteen thousand five seventy के नीचे नहीं जाएगी। Let's assume कि वो चली जाती है, एक बड़ा फॉल आता है पाँच मिनट या टेन मिनट्स की, एक बड़ी कैंडल बन जाती है उसके नीचे, then what should we do? तो जितने भी कॉल राइटर्स सॉरी जितने भी पुट राइटर्स एक्टिव बैठे हुए हैं उनकी पोजीशंस वो लोग एग्जिट करना स्टार्ट करेंगे, मल्टीपल पोजीशंस ऐड होना स्टार्ट होगी। बट अगर वो सिक्स हंड्रेड फाइव सेवेंटी के नीचे जाना स्टार्ट करेगा तो एज अ कॉन्शियस माइंड हमारे माइंड में एक चीज़ ज़रूर आएगी कि नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड एक साइकोलॉजिकल लेवल, एक सपोर्ट है जहाँ से मार्केट एक पॉज ले सकती है। तो ज़रूरी ये नहीं है कि वहाँ पर नए कॉल भी सॉरी कॉल राइटर्स भी एक्टिव हो। यस, पुट बायर्स एक्टिव हो सकते हैं बट वो लोग स्क्वायर ऑफ जल्दी करना स्टार्ट कर देंगे। और अगर वैसा होता है जो हम लोग एज्यूम करके चल रहे हैं, I am not saying कि वैसा होगा, बट अगर वैसा होता है और next two to three candles के अंदर हमें एक बुलिश मूव दिखती है जो कि वो सिक्स हंड्रेड के ऊपर या फाइव सेवेंटी के ऊपर ही क्लोज कर जाती है, that means कि बायर्स का रीगेन आ चुका है, नीचे जितने भी स्टॉप लॉसेस थे उनको हिट करा गया है सेलर्स के, एंड एक नई बाय पोजीशन दोबारा एक्टिव करी गई।
सॉरी बायर्स के स्टॉप लॉसेस को हिट करा गया है और एक नई बाइंग पोजीशन दोबारा एक्टिव हुई है। ये कभी कभार होता है मार्केट के अंदर और जनरली होता है, तो ये चीज़ें आप लोगों को चेक करनी चाहिए जो मैंने आपको बता दी, ठीक है। अब क्या करते हैं, हम यही चाहते हैं बेसिकली कि मार्केट कल भी नीचे जाए and let's take a confirmation by you seeing open interest. तो एक बार निफ्टी का ओपन इंटरेस्ट को चेक करते हैं, वीकली ओपन इंटरेस्ट हम लोग लगा देते हैं। सबसे पहले कॉल और पुट चेंज देखते हैं। तो कॉल चेंज है वन पॉइंट सेवन करोड़ का, कॉल राइटर्स का यहाँ पर चेंज हमें देखने को मिला है एंड पुट चेंज है ऑलमोस्ट सेवेंटी थ्री लैक्स। तो आप ऑटोमेटिकली भी ये चीज़ समझ गए होंगे कि क्या मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो that means कि सेलिंग प्रेशर अभी भी एक्टिव है। Okay, let's check. Price अभी चल रहा है, करंट प्राइस चल रहा है नाइनटीन थाउजेंड सिक्स सेवेंटी। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि नाइनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे हाईएस्ट कॉल राइटर्स एक्टिव है। ऑलमोस्ट अगर पुट का ओपन इंटरेस्ट चेंज है थर्टीन लैक्स का, तो कॉल का ओपन इंटरेस्ट चेंज है थर्टी टू लैक्स का, ऑलमोस्ट थ्री एक्स है। सो that means कि यहाँ पर हैवी सेलर्स एक्टिव है, कॉल राइटर्स यहाँ पर हेवीली एक्टिव है। बट अगर आप चेक करोगे नाइनटीन थाउजेंड फाइव फिफ्टी पे तो कॉल ओपन इंटरेस्ट चेंज देखो only sixty thousand and put open interest change देखो ट्वेल्व लाख। आप चेक कर रहे हो तो हमारा कन्विक्शन थोड़ा बहुत ठीक बैठ रहा है कि नाइनटीन थाउजेंड फाइव सेवेंटी के आसपास या उससे नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी नहीं है, बट अगर गई तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर होल्ड हमें देखने को मिल सकता है। I hope ये चीज़ आप यहाँ पर समझ पा रहे हो, ठीक है। सो मल्टीपल कन्विक्शंस के साथ हमें ये चीज़ तो पता चल गई है। नेक्स्ट एनालिसिस आपको ये खुद करनी है एंड अपना डिसीजन मार्केट के अंदर खुद। Let's go to bank Nifty. एक बार बैंक निफ्टी को भी चेक कर लेते हैं। Let's go to weekly time frame first. और ना weekly time frame, let me remove everything. आप चेक कर सकते हो कि वीकली टाइम फ्रेम के अंदर एक नया हाई तो क्रिएट नहीं हुआ, डेफिनेटली एक ऑल टाइम हाई क्रिएट नहीं हुआ, but as a double top हम लोग कह सकते हैं। बट ये डबल टॉप कंफर्म तभी करेगा जब इसका ये नेक लाइन जहाँ से इसने एक्चुअली में डबल टॉप बनाने की कोशिश करी है, जो इसका प्रीवियस स्विंग लो है वो ब्रेक होगा, then and then only we can say it's a double top. अभी हम लोग नहीं कह सकते हैं, you have to understand. सिर्फ ये बनने से आप डबल टॉप नहीं कह सकते because it's not a confirmation, वो यहाँ से भी ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो we have to respect every decision. अभी आप चेक कर सकते हो कि वीकली टाइम फ्रेम के अंदर ट्वेंटी डेज moving average के ऊपर इसने एक अच्छी क्लोजिंग दी थी ऑन अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को, रिस्पेक्ट करा एंड आफ्टर that एक बड़ी मोमेंटम देखने को मिली है। बट अगर ये एक बड़ी फॉल के साथ, इसी बड़ी कैंडल के साथ, नेक्स्ट कैंडल के साथ अगर इस ट्वेंटी डे को ब्रेक करता है, then it's gonna be a bad signal, वो एक अच्छी बात नहीं होगी और तब हम लोग एक डायरेक्शन नीचे की तरफ देख के चल सकते हैं।
बट अभी जो बैंक्स हैं स्पेशली पी एस यू और सारे बैंक्स की अगर हम बात करें तो वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं एंड I definitely think कि वो एक अच्छी चीज़ हो सकती है। आप लोगों ने अभी न्यूज़ भी पढ़ी होगी कि जे पी मॉर्गन ने अपना एक खुद का हमारे लिए एक इंडिया का इंडेक्स बनाया है बॉन्ड्स के लिए, जिसपे वो थर्टी बिलियन डॉलर्स के बॉन्ड्स का भी एक मार्केट साइज बना रही है एंड वो इन्फ्यूज़ करेगी वहाँ पे पैसा। तो डेफिनेटली जो ट्रांजैक्शन फीस होगी, जो ये फीस होगी वो डेफिनेटली बैंक्स करेगी एंड वो बैंक्स के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। एंड सो I think कि बैंकिंग सेक्टर अभी भी अगर ये फॉल आ रहा है तो वो सस्टेन इन दी एंड कर सकता है और एक मोमेंटम आ सकता है। ऐसा ये न्यूज़ बेस्ड एनालिसिस है, इसे हम लोग श्योर शॉट नहीं बोल सकते। Let's go to weekly daily time frame. On a daily time frame, uh, as you can see it here, let me just first of all take this. ये हमारे लिए एक अभी as a long term sorry short term resistance की तरफ से काम करेगा। Let's make this particular line, ये एक हमारे लिए शॉर्ट टर्म सपोर्ट है। मार्केट एग्जैक्टली इस बीच जोन के अंदर काम कर रही है। First let me check the volume profile indicator कि वो क्या बता रहा है, कहाँ पर सबसे ज़्यादा चीज़ें हैं। ओके, तो मुझे पता चला है कि ये जो जोन है यहाँ पे हैवी वॉलेटिलिटी है, so market will try to attract, ये एज अ मैग्नेट की तरफ काम कर सकता है to attract this price to come to this level. ठीक है, तब भी हम लोग हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, बट ऐसा होने की चांसेस हैं। हम लोगों ने प्रीवियसली जब स्टडी करा है इस पर्टिकुलर टूल को तो हम लोगों को ये चीज़ देखने को मिली है। ठीक है, but we are not telling that कि ये अभी भी हो सकता है। So let's ignore this one. Further study करते हैं एंड हम लोग सिर्फ क्लोजिंग बेसिस को ही स्टडी करेंगे। So as a closing basis let's use this analysis. अभी के लिए एज अ सपोर्ट जो बन सकता है वो ये पर्टिकुलर लेवल बन सकता है। क्यों बन सकता है, इसके पीछे का रीजन बताता हूँ और मैंने ये क्यों लेवल चूज करा। ठीक है, आप देख सकते हैं कि हम ये वाली कैंडल्स को जो बियरिश कैंडल्स हैं वैसे हम उसको ऑब्जर्व नहीं करते हैं, बट let's say कि यहाँ पर मल्टीपल सपोर्ट्स थे। After a breakout breakdown हम लोगों को यहाँ पर मल्टीपल रेजिस्टेंस देखने को मिले। एज you can see इसके ऊपर क्लोजिंग अभी तक नहीं आई थी, जाने की कोशिश बहुत करी है बट ऊपर तक नहीं जा पाया। आफ्टर that एक ब्रेकआउट आया, twenty day exponential moving average के ऊपर गया एंड एक ब्रेकआउट दिया। सो डेफिनेटली ये जो जोन है ये zone as a bank Nifty के लिए सपोर्ट में काम कर सकता है। नाउ अब वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर का यूज हम कर सकते हैं। दोबारा बनाता हूं मैं आप लोगों के लिए। अब ये लेवल जब तक है that is forty four thousand four thirty का level and forty four thousand four ninety का लेवल, मतलब forty four thousand four hundred से फाइव हंड्रेड के बीच का जो ये लेवल है, अगर ये इसको रिस्पेक्ट नहीं करता और नीचे जाता है then हम लोग ये लेवल्स के लिए मान के चल सकते हैं कि यहाँ से जो फॉल आएगा वो ये लेवल्स तक का डेफिनेटली आ सकता है।
ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बीच में हम लोगों को कहीं और लेवल्स नहीं मिल रहे हैं जो हम मार्क कर सकते हैं। और अगर हम लोग और कम टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो मल्टीपल लेवल्स मिल सकते हैं, but we have to ignore that, ठीक है। सो ये लेवल एक क्रूशियल लेवल है, forty four thousand four hundred के नीचे बैंक निफ्टी जाता है। So our next level should be around more than below four fifty five hundred levels, जो कि हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो ये चीज़ हम लोगों को ऑब्जर्व करनी है। Let's go to one hour time frame. One hour time frame पे हम लोग आ चुके हैं and let me remove these drawings. मैंने ये ड्राइंग्स को रिमूव कर दिया। अब एक बार ना let's use Fibonacci. सो यहाँ से एक ट्रेंड आना स्टार्ट हुआ था हम लोगों को, will not take bottom. मैं देखता हूँ कि हमें ट्रेंड कहाँ से आना स्टार्ट हुआ। तो यहाँ से मुझे एक ट्रेंड आना स्टार्ट हुआ, Fibonacci, I have drawn a Fibonacci. Let me just use this, I have to use use something else, इसको भी थोड़ा सा ऊपर मार्क। ओके, तो हम लोगों ने जब फिबोनाची बनाया फ्रॉम this to this, हम लोगों को पता चला कि जो अट्ठासी पॉइंट छह परसेंट का लेवल है वो एग्जैक्टली इस लेवल पे आ रहा है। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन होना चाहिए, सर आपने अभी बोला कि इकसठ परसेंट इंपॉर्टेंट होता है, बट जैसे ही आपने देखा कि वो सपोर्ट लेवल के पास अट्ठासी है, अब छियासी बोलने लगा है, क्या लॉजिक है और आपने ये क्यों बोला? देखिए ये बात जरूर समझिएगा कि यहाँ पर एक पैटर्न भी डेवलप हुआ है, इसे हम बोलते हैं बुलिश साइफर पैटर्न। अब ये बुलिश साइफर पैटर्न बना नहीं है, but there is a higher chance कि बन सकता है अगर वो लेवल रिस्पेक्ट करता है। Let me just tell you, मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर सी आपको दिख रहा होगा, यस, ये साइफर पैटर्न का भी टूल है एक। This bottom, this higher high, this higher low and again this higher and this fall. जब ये अट्ठासी पॉइंट छह परसेंट के लेवल पे आता है कोई स्टॉक, इस तरीके से मोमेंटम देके और वहां पर रिस्पेक्ट करके अगर ये ऊपर जाना स्टार्ट करता है, तो हम लोग बोलते हैं बुलिश साइफर पैटर्न बना है। और जो सी पॉइंट, अगर मैं आपको थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ, ये जो सी पॉइंट है और ये जो डी पॉइंट है, इस पे हम एक फिबोनाची बनाते हैं और उसका जो फिफ्टी परसेंट होता है वो हमारा टारगेट होता है, फर्स्ट टारगेट होता है, ठीक है। सो आपने देखा कि यहाँ पर अस्सी, मैं इसको थोड़ा सा इधर कर देता हूँ। आपने देखा कि ये एक अच्छा पहले जोन था जो हम लोगों ने डिफाइन करा है, उस जोन के साथ साथ एग्जैक्टली जोन का जो मिड पॉइंट है वहां पर ही अट्ठासी पॉइंट छह परसेंट का लेवल भी है। यानी कि हम लोगों को यहाँ पर मल्टीपल सपोर्ट्स की थ्योरी मिली नहीं मिली है, हमें लगा कि ये लेवल स्ट्रॉन्ग है कि नहीं है, खुद बताइए। मैं कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, सिर्फ मैं एनालिसिस समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
तो अगर ये इस लेवल के आसपास आता है और यहाँ से एक रिजेक्शन देके ऊपर की तरफ जाता है, हम अपने एक ऊपर की तरफ मोमेंटम को कैच कर सकते हैं, येस कैच कर सकते हैं। बट क्या फॉलिंग नाइफ पे हम लोग ट्रेड लेंगे बाय साइड का या ऊपर साइड का? नहीं। अगर आपने देखा ये यहाँ पर टेस्ट करा और आपने तुरंत एक बाय साइड का ट्रेड ले लिया, एक ऊपर की तरफ का ट्रेड ले लिया, क्या ये गुड स्ट्रैटेजी है? बिल्कुल नहीं। जब ये रिस्पेक्ट करके ऊपर जाना दिखाएगा और कंफर्मेशन देगा तभी हमारे लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बनती है। हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ से डेफिनेटली ऊपर जाएगा, हो सकता है नीचे आए या थोड़ा दूर रुके और आपको बोले लगे कि अब तो ये रुक रहा है, बाय कर लेता हूँ, और ये तुरंत बहुत बड़ी कैंडल नीचे बना दे, ऐसा भी हो सकता है। तो ये आपको बस डराने की कोशिश हो सकती है। तो जब तक एक कंफर्मेशन ऊपर की तरफ ना मिले, आपको ट्रेड ऊपर की तरफ या आपको अपनी पोजीशंस को तब तक होल्ड करना है, क्योंकि patience is the key. Fear of missing out यहाँ पर आपको बहुत लगेगा, अरे यार ये तो पचास रुपये ऊपर चला गया, मैं क्या करूँ, मैं जल्दी पोजीशन बना लूँ। नहीं, ट्रेड छूट जाना चाहिए, बट आपको अपनी पेशेंस और फियर ऑफ मिसिंग आउट से संभल के रहना है, ठीक है। बैंक निफ्टी का ओपन इंटरेस्ट का एनालिसिस चेक कर लेते हैं एक बार। ज़्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है, but there is a difference. But एक चीज़ बहुत बुरी है कि forty four thousand nine hundred से लेके forty five thousand five hundred तक जितने भी पुट राइटर्स थे उन लोगों ने अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर लिया है। मल्टीपल पोजीशन स्क्वायर ऑफ हुई है, अनवाइंड हुई हैं। So that is not a very good thing. After that put writers हम लोगों को एक्टिव देखने को मिल रहे हैं forty four thousand seven hundred पे। So there might be a chance कि forty four thousand seven hundred पे आए एंड वहाँ पर रेजिस्टेंस लेके एक फॉल देखने को मिल सकती है, because call writers वहाँ पर और ज़्यादा एक्टिव होने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सो, इस पर कुछ ज़्यादा खास नहीं है, तो we will not check that level, but I hope ये एनालिसिस आप लोग समझ गए होंगे। अब मुझे एक चीज़ बताइए, अगर मार्केट नीचे जाती है तो क्या आप लोगों के लिए अच्छा है? आपके लिए अच्छा है, because Nifty अगर नीचे जाती है यहाँ अपने करंट लेवल से हंड्रेड पॉइंट्स या सेवेंटी पॉइंट्स, और बैंक निफ्टी नीचे जा सक जाती है अगर यहाँ से टू हंड्रेड पॉइंट्स, तो एक ऐसा लेवल आएगा जिस लेवल पे हम लोगों को एक पता चल जाएगा कि अगर यहाँ से ऊपर गया तो ऊपर गया, यहाँ से तोड़ के नीचे गया तो नीचे गया। अभी हमें कुछ नहीं पता चलेगा। तो क्या वो लेवल जब आएगा तो वो लेवल से हम लोग अपने आगे के फ्यूचर के एनालिसिस को प्लान कर सकते हैं, ट्रेड्स को प्लान कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो we will patiently wait for that level only, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कुछ स्टॉक्स की। अब first stock is Pidilite industry. First let's go on a weekly time frame. On a weekly time frame as you can see कि मैंने ये एक ट्रेंड लाइन बना रखी है जिसने इस पर्टिकुलर ट्वेंटी ट्वेंटी से इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करा हुआ है। ऑलमोस्ट मल्टीपल टाइम्स इसने इसको रिस्पेक्ट करा हुआ है और इसने लास्ट टू लास्ट वीक ही इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करा है। आफ्टर that हम लोगों को एक लास्ट वीक एक बुलिश क्लोजिंग देखने को मिली है, which is a very good sign. After that अगर मैं जूम करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ आपके लिए।
Line को जैसे मैंने ड्रॉ करा तो आप देख सकते हैं one two three four five six, last six week की जो कैंडल थी, जो एक बेयरिश कैंडल थी, उसका लो जो था उस लो के नीचे अभी तक इसने क्लोजिंग नहीं दी है। गया ज़रूर है बट विक्स गई है और उसके ऊपर जाया और क्लोजिंग ऊपर लेवल पे ही दी, which is also a good sign. ये लेवल कौन सा है? For twenty four hundred and seventy six rupees trade कर रहा है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड सेवनटीन पे, तो ऑलमोस्ट फोर्टी फिफ्टी पॉइंट्स ही नीचे है, ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। तो I think हमारे लिए ये रिस्पेक्टेबल चॉइस होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर आप चीज़ चेक कर सकते हो कि एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न हम लोगों को देखने को मिल रहा है, which is at very good support level, so कि जो हम लोग मान के चल सकते हैं। आफ्टर that अगर मैं इस लाइन को थोड़ा सा एक्सटेंड भी कर देता हूँ, let's extend this level, ठीक है। आपने देखा after a very good gap up एक बड़ी मोमेंटम यहाँ देखने को मिली, यहाँ पर एक होल्ड हुआ, आफ्टर अ होल्ड यहाँ पर एक ब्रेकडाउन हुआ, यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करा गया, यहाँ पर आप सपोर्ट लिया गया after a resistance breakout. So I think एक ये अच्छा सपोर्ट है। So on a buy on dip strategy भी we can take with a very good stop loss of previous to previous week low which is twenty four hundred and fifty five, अगर आप लोग करते हो तो, ठीक है। हम लोगों के लिए मेरे को इस चार्ट को देखकर बस इतना लग रहा है कि there is a less chance कि मार्केट पर्टिकुलर स्टॉक यहाँ से नीचे जाए, ठीक है, और there is a higher chance कि यहाँ से पर्टिकुलर स्टॉक बाउंस बैक कर सकता है। Now let's use a daily time frame. On a daily time frame आप चेक कर सकते हो कि let me remove this, let me just make this. आपने देखा कि after a very good fall, ये एक लोअर लो लोअर बनाए बना रहा है, यहाँ पर एक वेरी गुड फॉल आया, it created a double bottom type of structure. You must think of कि ये डबल बॉटम है बट ब्रेकआउट नहीं हुआ है, ब्रेकडाउन नहीं हुआ है स्ट्रक्चर का, तो हम कह नहीं सकते, but many of the retail traders will think that it a double bottom. ऊपर गया, you will try to buy this particular stock और आपका लो जो stop loss होना चाहिए वो इसके नीचे होना चाहिए। It hunt your stop losses and it started to go back up again, and after that it gave a very good rejection candle from this two hundred twenty day exponential moving average और क्लोजिंग ऊपर दिया है, जो कि इसने प्रीवियस पांच दिन की क्लोजिंग के छह दिन की क्लोजिंग के ऊपर दिया है, which is a very good sign, ठीक है। अभी यहाँ पर बस मुझे एक चीज का कंफर्मेशन नहीं मिला, that is the R S I, because R S I अभी फोर्टी नाइन पे ट्रेड कर रही है। मैं चाहता हूँ फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री के ऊपर होती और अगर ये क्लोजिंग होती तो डेफिनेटली फिर मेरे लिए ऊपर साइड के मोमेंटम जाने के लिए कंफर्मेशंस और बढ़ जाती है, बट अगर ऐसा नहीं है तो we will wait. Let's open a fifteen minutes time. On a fifteen minutes time frame, uh, yes, I can see multiple rejections on these stocks. First of all is this, ठीक है। आप देख सकते हो कि इस लेवल को मल्टीपल बार इसने सपोर्ट को रीटेस्ट करा है and after that a break down. इसने कोशिश डेफिनेटली करी है ऊपर जाने की, but after that a very good fall, even a closing, ठीक है। इसने एक लोअर लो क्रिएट करा, आप चेक कर सकते हो, एक ब्रेकआउट ऑफ स्ट्रक्चर दिया, एक हायर हाई डेफिनेटली क्रिएट करा एंड उसके बाद इसने एक लोअर लो क्रिएट करा, समझ गए। एक हायर हाई और एक लोअर लो दोनों साथ में बने हैं। That's confusing for you, आप समझने की कोशिश करना, ठीक है। अब ये ऊपर जा रहा है, बट अगर अब इसने अपने इस प्रीवियस हाई को ब्रेक कर दिया, so that means the trend is on the upside for sure, ये हमें कंफर्मेशन मिल जाएगा। अगर इसको ब्रेक करता है और यहाँ पर आके रिटेस्ट करता है, then it's a very good opportunity कि हम लोग एक ऊपर की तरफ ये पर्टिकुलर स्टॉक जा सकता है। बट अगर ये रिटेस्ट नहीं भी करता तो भी कोई ज़रूरी बात नहीं है, ठीक है। हम लोग हम लोग हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं और ये स्टॉक गारंटी नहीं दे रहा हमें कि अगर ये ब्रेकआउट ऊपर की तरफ देगा तो डेफिनेटली रिटेस्ट करेगा, तो ये चीज़ को मान के मत चलिएगा। बट I think ये स्टॉक अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है और मुझे लगता है कि ये बढ़िया अपॉर्चुनिटी यहाँ से ऑलमोस्ट अपने करंट लेवल से भी सिक्सटी पॉइंट्स की up move on a higher side ज़रूर दे सकता है। इसको आप चेक कर सकते हैं, बट अपनी एनालिसिस ज़रूर पहले खुद करके रखिएगा। जो मुझे चार्ट्स बता रहा है कि ये एक प्रीवियस रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट आया है, तो इस लेवल तक डेफिनेटली जा सकता है, there is a possibility, ठीक है। तो do your own analysis as. Next आते हैं ASIAN Paints, और मैं ये चीज़ ज़रूर बता देता हूँ, PIDILITE, ASIAN Paints, ये दोनों मेरे वॉच लिस्ट पे है। I will try my best कि अगर कल मुझे अपॉर्चुनिटी मिलती है I will add these stocks, ठीक है। और जो लास्ट स्टॉक जो मैं स्विंग trading के लिए बताऊंगा वो ऑलरेडी मैंने होल्ड करा हुआ है। Let's open a weekly time frame first of all. On a weekly time frame आप यहाँ चेक कर सकते हो कि यहाँ पर ऑलमोस्ट इसने ट्रिपल टॉप सिनेरियो क्रिएट करा है। आप देख सकते हो as a triple top scenario है, बट अपने कभी भी लोस को इसने ब्रेक नहीं करा। It's a very good thing कि कभी भी अगर यहाँ से एक लो बना तो इस लो को इसने जब टेस्ट करा तो ब्रेक नहीं करा, और अगेन एक लो बना तो यहाँ पर रिस्पेक्ट दिया है और फिर ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, which is a very good sign. और मैं ASIAN Paints को इसलिए चूज कर रहा हूँ, दोनों चीज़ें डिफरेंट होगी, बट आप समझना, ठीक है, खुद एनालिसिस आज ज़रूर करना। एक बहुत बढ़िया इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। दिवाली सीजन आ रहा है, पेंट सेक्टर, लोग घर पे पेंट करवाएंगे, अपनी दुकानें पेंट करवाएंगे, पेंट सेक्टर के लिए अच्छी चीज़ है कि नहीं है? आप चेक करिएगा कि ये जो फॉल आया है ये आया है सितंबर पे जब टॉप बना है, ये जो आया है ये आया है जनवरी पे, बट ये जो फॉल आना स्टार्ट हुए हैं ये फॉल आना स्टार्ट हुए हैं उन्हीं लेवल्स पे। आप चेक करना कि जब भी ना दिवाली का सीजन बिल्कुल पास हो रहा होता है, ऑलरेडी स्टॉक बढ़ चुका होता है और दिवाली के आसपास आते आते वो स्टॉक पे सेलिंग प्रेशर आना स्टार्ट हो जाता है। ये चीज़ आप ज़रूर ऑब्जर्व करना, शायद मैं गलत हो सकता हूँ बट मेरे को ऐसा दिखा है तो मैं आपको बता रहा हूँ। दिवाली का सीज़न आने वाला है, अभी आया नहीं है, अभी भी टोटल हम मान के चल सकते हैं एक महीने की अपॉर्चुनिटी हमारे हाथ में ग्रास्प करने के लिए अभी भी है, तो ये मोमेंटम हम शायद कैप्चर कर सकते हैं। It's a trend base, seasonal base ये एनालिसिस है जो मुझे लग रहा है। इसके अलावा let's go to daily time frame.
On a daily time frame यहाँ पर ये जो लेवल था इसको मल्टीपल बार इसने रिस्पेक्ट करा, ऊपर गया, एक फ्लैग पैटर्न ये डेवलप कर रहा है। Let me just show you, ये देख रहे हो एक फ्लैग पैटर्न है, इसका ब्रेकआउट आएगा तो we can expect a good move. और मैं इसे एज अ फ्लैग पैटर्न कहूंगा भी नहीं, ये ऐसे flag patterns I don't generally trade, but एक अपॉर्चुनिटी अच्छी है जो ये स्टॉक मुझे अच्छा एनालिसिस के वाइज लग रहा है। चौवन के ऊपर आर एस आई ट्रेड कर रहा है which is a very good sign. Twenty day exponential moving average के ऊपर ट्रेड कर रहा है which is a very good sign. दो कंफर्मेशन मिल गए। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आना चाहिए, सर ट्वेंटी डे के ऊपर तो यहाँ पर भी करा था, यहाँ पर भी करा था, why you didn't take a trade, और क्यों नहीं अब यहाँ से दोबारा नीचे जा सकता है। Let me tell you, जब ये ऊपर गया, let's check the R S I. जब ये ऊपर गया आर एस आई था बावन, जब ये दोबारा ब्रेकआउट दिया आर एस आई था बावन। अब आर एस आई कितने पे ट्रेड कर रहा है, fifty four point four one. मतलब आर एस आई जब इसने ब्रेकआउट दिया आर एस आई और जब इसने ब्रेकआउट दिया आर एस आई बिल्कुल सिमिलर थे, बट जब इसने ब्रेकआउट दिया और इसके हाई और इसके हाई के ऊपर अभी तक गया भी नहीं है और आर एस आई ने ऊपर की तरफ मोमेंटम देना शुरू कर दी है, ठीक है, मतलब तिरेपन के अपने आर एस आई के ऊपर भी जाना शुरू कर दिया। That's a very good confirmation कि ये स्टॉक अब शायद ऊपर जाने के लिए तैयार हो रहा है। तो इसको भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रख सकते हैं। Last stock is Rainbow, Rainbow Children. ये स्टॉक मेरी वॉच लिस्ट पे है और मैंने इसे खुद भी बाय करा है लास्ट वीक ही और मैं इसे होल्ड करना चाहूँगा। ये चाइल्ड स्पेशलिस्ट के लिए बेसिकली हॉस्पिटल है एंड इस पर और ज़्यादा ये लोग अपने जो हॉस्पिटल्स हैं उनको खोल रहे हैं एंड बहुत ज़्यादा अपने लेवल्स पे बढ़ा रहे हैं। इनका अगर मैं चेक करूँ फाइनेंशियल्स तो बहुत अच्छे हैं फाइनेंशियल्स इसके, और ये एज अ मार्केट लीडर है चिल्ड्रन हॉस्पिटैलिटी सेक्टर के अंदर, चाइल्ड हॉस्पिटैलिटी सेक्टर के अंदर, स्पेशलिस्ट के अंदर। सो I think ये पर्टिकुलर स्टॉक अच्छा कर सकता है। Let me just show you इस monthly time frame. Monthly time frame पे आप चेक कर सकते हो कितना बढ़िया मोमेंटम है। अभी स्टॉक लिस्ट हुआ है एंड बहुत अच्छा मोमेंटम है। मैं एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा आपको, फर्स्ट ऑफ ऑल एक बड़ी मोमेंटम आई, उसके बाद जो ये बुलिश कैंडल थी, लास्ट बुलिश कैंडल थी, उसके नीचे अभी तक क्लोजिंग नहीं आई कोई भी रेड कैंडल की। Black candle means bearish candle की। अगेन एक बड़ी मोमेंटम आई, अगली कैंडल बनी, बट इस कैंडल के नीचे कभी भी नहीं गई, ठीक है। बट जब भी कोई एक ग्रीन कैंडल बनी है इनडिसाइसिव जोन्स के अंदर, ठीक है, या कोई एक रिजेक्शन कैंडल बनी है या विक बनी है, तो उसके नीचे भी आज तक नहीं गया, इसके नीचे भी आज तक नहीं गया। अब आप देख सकते हो एक बुलिश कैंडल बनी, साइडवेज हो गई, ये एक रिजेक्शन कैंडल बनी, तो that means कि हज़ार आठ के नीचे तो ये पर्टिकुलर नहीं जाना चाहिए according to the monthly chart analysis, ठीक है, because हम लोगों ने बैक टेस्ट बैक टेस्टिंग करी, ठीक है। सो I assume कि यहाँ से एक स्टॉक एक और अप ट्रेंड की तरफ कंटिन्यू कर सकता है।
ठीक है। अब let's use the daily time frame. यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि मैक्सिमम जो हैवी वॉलेटिलिटी है वो इस लेवल के आसपास है, that is the thousand twenty seven के आसपास का लेवल, ठीक है। जहां पर मैं वेट कर रहा था पेशेंसली कि वो आए, ये वाला पर्टिकुलर आप मैं आपको दिखाता हूँ, ये आया क्योंकि ये आप देख रहे हो वॉल्यूम मार्केट प्रोफाइल इंडिकेटर, ये रेड कलर की लाइन मैंने अभी आपको सिखाई थी, बताई थी ना मैंने आपको, वही लाइन का यूजेज हुआ, नीचे आया, ऊपर की तरफ जैसी कंफर्मेशन कैंडल की closing the, I bought at this particular level and वो ऊपर चला गया, ठीक है। अब यहाँ पर इसने क्लोजिंग दे दिया, I already in this position, और मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक का जो पहला टारगेट होगा that should be this particular level which is thousand eighty, जो कि मुझे लगता है कि इतनी अपसाइड तो दिखा सकता है। And first of all again I am very sorry कि मैं कभी कभार बीच में बाय टारगेट stop loss बता रहा हूँ, बट वो थोड़ी लैंग्वेज है ना जिससे आप लोगों को समझ में आता है, बट उसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपको बोल रहा हूँ वहीं stop loss रखना है, वही टारगेट होगा, वहीं आपको एंट्री लेनी है, ऐसा कुछ नहीं है, मैं दोबारा बता देता हूँ, ठीक है। सो I think ये थाउजेंड एटी तक एक there is an opportunity कि ये जा सकता है, ऑलमोस्ट यहाँ से थर्टी पॉइंट्स की एक रैली दे सकता है, बट मैं उसके लिए वेट नहीं कर रहा। I am holding this stock for a long term, sorry short term perspective. I know कि मुझे ये यहाँ से अगर थर्टी परसेंट का भी रिटर्न देगा, I will exit या book my half profits from that, ठीक है। So these are the three stocks and these are the analysis. I hope आप लोगों को कुछ सीखने को मिला होगा एंड ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगी। अगर आप ये वीडियोस रेगुलरली वॉच करो ना एक महीने के लिए, और सेम एनालिसिस जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, अपना खुद का एक ये ओ बी एस डाउनलोड कर लो अपने लैपटॉप पे, अपने उस पर, अब यही सेम चार्ट्स और यही निफ्टी बैंक निफ्टी ओपन करो, जो मैंने बताया इस वीडियो को दो बार देखो, सुनो और फिर जाके एनालिसिस करो और अपना रिकॉर्डिंग ऑन करो और बात करो, ठीक है। और खुद बात करो कि अच्छा यार इसके नीचे ये होगा तो ये होगा, ऊपर गया तो ये होगा, अच्छा यहाँ ये कंफर्मेशन मिला, एंड सुनो उसको फिर एक बार अपनी खुद की बात को और रिलेट करने की कोशिश करना। आपको मेरे से ज़्यादा और नए पॉइंट्स मिलेंगे because आपकी माइंडसेट अलग होगी। ये प्रैक्टिस अगर आप मेरी वीडियोस के साथ एक महीना भी कर लोगे ना, I can sure hundred percent कोई रिकमेंडेशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई टिप्स लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी दूसरे यूट्यूबर या मेरी या किसी की सुनने की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुद इंडिपेंडेंट बनना शुरू हो जाओगे। एक महीने का ये टास्क है, खुद करके देखना। तो मुझे एक बार कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताना if you do that, and daily basis पे मुझे अपडेट्स देते रहना। Have a good day guys, bye bye.